हे जंकीज कैसे हूँ आप सब स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में और आज की वीडियो में आज फ्राइडे है और आज मुझे फैक्ट बताने थे लेकिन कुछ खास फैक्ट मिले नहीं जो मिल ले थे वो पुराने थे इसलिए आज अभी दूसरे टॉपिक के बारे में बात करते हैं आपको इंटरनेट पे कहीं न कहीं यह तो पता चली गया होगा कि जो फोटनाइट गेम है मतलब जो पब जी का पब जी से पहले आया था वैसे तो फोटनाइट तो फोटनाइट जो गेम है पब जी जैसा ही वो एप स्टोर से बैंड कर दिया गया है App Store और Google Play Store दोनों से ही बैंड कर दिया गया है तो आखिर ऐसा क्या हुआ मतलब क्यों बैंड करा गया है इसको तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो अभी हाली में क्या हुआ Epic Games जो की Fortnite बनाता है उसका जो developer है Epic Games उन्होंने क्या करा उन्होंने जो अपना game है उसमें जितने भी in-app purchases हैं जैसे for example आप PUBG में UC purchase करते हो तो उसी को हम in-app purchases कहते हैं मतलब app के अंदर से ही खरीदारी करना तो बिल्कुल इसी तरह है जैसे PUBG में UC है उसी तरह इसमें Fortnite में आपको कुछ coins मिलते हैं तो जब आप उस coin को खरीदते हो तो अब आपको वहाँ पर दो options देखने को मिलते हैं पहला या तो आप अपने app store से मतलब जो आपका जैसे play store से अगर आप खरीदते हो तो play store पे लेके जाता है वैसे ही अगर आप Apple में कुछ खरीदते हो तो वो direct आपके app store पे लेके जाता है मतलब app store के थुरू payment करवाता है तो उसने क्या करा है दो method डाल दिये payment करने के पहला app store या गूगल पे लेके थुरू और दूसरा direct payment मतलब कि direct आप सीधा epic games को payment करो मतलब अपनी details वगरा card word की details डाल के या PayPal वगरा जो भी method है उससे आप direct epic games को payment कर दो तो ये दो payment option रख दिये उसने तो अब दिक्कत क्या होई जितने भी पैसे आप app के अंदर खर्च करते हो तो उसका 30% जो है वो Apple या Google वो अपने पास रखता है for example जैसे आपने PUBG में 100 रुपे की UC खरीदी तो अब होगा क्या 70 रुपे तो जाएंगे आपके PUBG वालो के पास और 30 रुपे अगर आप Android से खरीद रहे हो तो Google के पास जाएगा अगर आप iPhone में खरीद रहे हो तो Apple के पास जाएगा तो वो direct Midasby PUBG से connect करता है और PUBG वाले हमारे account में direct पैसा भीज़ देते हैं तो इसमें जो है इसमें भी Google का cut खतम हो जाता है लेकिन यहाँ पर ये चीज़ अलग है क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो privacy वाला system है कि हमारी user की guarantee हमारे उपर है तो अब जैसे Midasby से कोई भी गड़बड हो जाती है तो उसमें Midasby की गलती रहेगी जो user है वो Google का कुछ भी नहीं कर पायेगा वो सीधा का सीधा Midasby पर जाकर उसके caller पकड़ेगा तो इसमें Google और Apple ये बीच में नहीं आएंगे इसलिए ये चीज़ अलग है अब इसने क्या करा इसने desktop वालों को बोल दिया कि हाँ हम आपको 20% का वो दे रहे हैं क्योंकि Windows वागरा ऐसा कुछ नहीं करता वो अपना कोई भी share नहीं रखता अगर आप इन app purchases करते हो Windows के games में मतलब जो PC के लिए games होते हो उसमें कुछ भी खरीद होगे तो Windows मतलब Microsoft अपना कुछ भी नहीं रखेगा तो उसने क्या करा भईया 20% का discount दे दिया कि तुम जो भी खरीद रहे हो उसमें 20% का discount है जाओ मजे लो तो mobile वालों ने क्या करा कि भाई यह तो गलत बात है तुम जो है computer वाला game है उसके लिए तो तुम discount दे रहे हो हम mobile वाले हमारे में क्या गलती है हमें भी दो हमें भी चाहिए तो अब इसने क्या कहा कि भाईया देखो ऐसा तो हो नहीं सकता क्योंकि वहां पर तो हमें किसी को कोई cut देना नहीं पड़ता यहां पर 30% देना पड़ता है लेकिन फिर इसके बाद Epic की टीम ने सोचा के यार कुछ करते हैं कुछ करते हैं देखते हैं तो इन्होंने क्या करा इन्होंने अपना एक अपडेट पुश कर दिया के भाया अब तुम डायरेक्ट अगर उससे पे करते हो हमें डायरेक्ट 20 में किसी का कट नहीं लेना डायरेक्ट हमें पे कर दो तो हम आपको डिसकाउंट देने को तयार हैं लेकिन अब ये चीज़ Apple को पसंद नहीं आई के भाया ऐसे कैसे हमारा तो नुकसान कर रहे हो तुम तो इसी वज़े से Apple ने थोड़े ही टाइम बाद Fortnite को अपने Play Store से मतलब अपने App Store से हटा दिया और उसके कुछ देर बाद Google ने भी यही काम करा क्योंकि Android में भी अपडेट आ गया था वहाँ पे भी डायरेक्ट पेमेंट का उप्शन आ गया था तो इसलिए Play Store से भी इसे हटा दिया गया तो इस वक्त इस रिकॉर्डिंग के टाइम तक Fortnite ना तो आपको iOS में देखने को मिलेगा और ना ही Play Store पे देखने को मिलेगा जिसके अंदर यह बैन नहीं हुआ है देखो बैन एक अलग चीज है और Play Store से हटना एक अलग चीज है बैन होने का मतलब होता है कि Network Provider से ही मना कर दिया जाएगा इसको support ही मत दो मतलब अगर इसकी request कोई करता है तो आप उसको deny कर दो लेकिन यहाँ पे App Store से या Play Store से हटाने का मतलब यह है कि जितने लोगों के अंदर install है पहले से game install है वो लोग मज़े से खेल सकते हैं लेकिन कोई नया डाउनलोड नहीं कर पायागा उसको तो अब इसी लिए Epic ने Apple और Google दोनों को सू कर दिया है बोलाए के भाई यह तो तुम्हारी बहुत गलत बात है तुम अपनी monopoly चला रहे हो अब देखो monopoly का क्या मतलब होता है कि एक market में सबसे बड़ा राजा जैसे for example मालो जब Jio हमारा market में आया था तो उस टाइम कितने सारे provider थे Idea, Vodafone, Airtel और भी Tata Indicom वगरे यह सब थे लेकिन जब Jio market में आया अपने plan को इतना ज्यादा सस्ता कर दिया कि बाकी लोगों के लिए profit कमाना मुश्किल हो गया इसी वज़े से वो लोग loss में जाने लगे और धीरे-धीरे करके Idea Vodafone एक बन गई और अब almost खतम सी हो गई है तो इसी तरह मान लो, फर सिर्फ मान लो के Airtel का भी यही हाल होता और बाकी दूसरे जो service provider हैं उनका भी यही हाल होता मतलब सब के सब अपना बूरिय बिस्तर बंद करके चले जाते सिर्फ जीयो ही यहाँ पे रह जाता तो इसको हम कहते हैं Monopoly मतलब एक market के अंदर एक चीज को बेचने वाला केवल एक ही इंसान है मतलब एक ही company है बिल्कुल इसी तरह smartphone market में भी Android और iOS केवल इनी दोनों की Monopoly चलती है तीसरा कोई भी operating system इन दोनों के मुकाबले कहीं भी stand नहीं करता तो इसलिए इन्होंने अपनी Monopoly चला रखी है कि भाया जो भी तुमारे उसमें खरीदारी करता है उसका 30% हमें दो तो एक तरह से देखा जाए तो हाँ ये Monopoly का फायदा उठाया तो जा रहा है लेकिन वहाँ पर Apple की बात भी सच है Apple कहता है कि भाई देखो पहला अगर हम आपके लिए इसको deal देते हैं मतलब आपके लिए इसे छोड़ देते हैं तो ये बाकी जितने भी developers हैं उनके लिए वह गलत होगा क्योंकि जब Epic ने game बनाया था तो उसको पता था भी आपको 30% देना ही पड़ेगा वरना आप मत बनाओ मत डालो हमारे App Store पे आपको पहले ही बता दिया गया था ये थोड़ी था कि बाद में आपसे पैसे लिए जा रहे हैं कि आपने डाल दिया उसके बाद आपसे पैसे लिए जा रहे हैं नहीं ना पहले ही आपको पता था कि आपको 30% कट देना पड़ेगा तो ये तो उसकी policy थी तो आपने जो update push करा वो उसकी policy के against push करा तो पहली बात तो ये यहीं पर गलत हो जाती है दूसरा एपल ये कहता है कि भाई देखो अगर तुम direct payment लेते हो तो उससे तुम कितनी अच्छी security दे रहे हो payment gateway को ये हम कैसे बता सकते हैं भाईया तुम तो direct अपना user से direct अपनी company में payment करवा रहे हो तो user जो है अगर कुछ गलत होता है वो तो Apple का caller पकड़ेगा ना कि भाईया मैं तुम्हारा phone यूज कर रहा था कैसे मेरी चीज़े मतलब leak हो गई कैसे दिक्कते हो गई कैसे मेरा data leak हो गया तो इसलिए Apple का कहना है कि user की safety के लिए security का उसका 30% हम लेते हैं तो कुल मिलाकर देखा जाए तो यहाँ पर कुछ-कुछ बातें दोनों की ही सही हैं और कुछ-कुछ बातें दोनों की गलत हैं अगर यह charges 30% नव होकर 15%, 12%, 10% के आसपास होते तो तो यह चीज़े बिल्कुल सही थी मतलब हाँ ठीक था है मतलब चल जाता लेकिन यह जो 30% वाला मामला है यह बहुत जादा हो जाता है और इसलिए epic games अब apple और google दोनों को सू करने के लिए lawsuit फाइल कर चुका है तो अब आगे क्या होता है उसकी updates आपको मेरे twitter पर मिल जाएगी अगर आप मुझे follow नहीं करते और इसी चीज़ को लेकर एक और बहुत ही interesting topic सामने आता है और वो है antitrust का जो matter चल रहा है apple, google, facebook और amazon यह जो चार सबसे बड़ी कंपनिया है ना tech industries में मतलब जो इस टाइम दुनिया को lead कर रही है तो ये companies कैसे छोटे जो developers होते हैं चोटे जितनी भी startups होती हैं उनको कैसे कुचल कर आगे बढ़ते हैं या फिर कैसे इन्होंने इतने सालों से अपनी dominance बना कर रखी है इसके against भी case file चल रही है मतलब antitrust issue आपने कहीं न कहीं शायद सुन रखा होगा तो ये चीज वही है और इसके बारे में अगर मैं इस वीडियो में बताने लगा तो वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएगी इसलिए इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं और अगली वीडियो जो मैं आपको बताऊंगा उसमें मैं आपको antitrust issue में जो भी दिक्कते हो रही है जो भी इन companies पर charges लगे है जो जो चीज़े अभी तक हो चुकी है उनकी सारी detail आपको देने की कोशिश करूँगा और अगर कोई भी छोटे-मोटे updates आते रहते हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले बटम को दबाना बलकुल भी मत बूलना क्योंकि हम ऐसे ही ग्यान बाटते रहते हैं जैहिंद वंदमातरम